नमस्कार साथियों, UPSC unstoppables Hindi by Unacademy पर आप सभी का एक बार फिर से बेहद स्वागत है। आज के संपादकीय समीक्षा के अंक में हम बात करेंगे Indus Water Treaty की, एक ऐसा मसला जो बीते तीन चार दशक से लगातार सुर्खियों में बना रहता है। देर सवेर हमें इसके बारे में कुछ सुनने को मिलता है, कुछ ऐसे इश्यूज जो भारत और Pakistan के बीच ट्रस्ट डेफिसिट को बढ़ाते हैं, उनमें से एक इशू Indus Water Treaty का है। Pakistan लगातार भारत पर यह आरोप लगाता है कि भारत जो नदियों के पानी का बंटवारा जिस तरीके से हमने तय किया था वैसे नहीं कर रहा है, Pakistan के पानी पर कब्जा भारत कर रहा है, जबकि भारत का आरोप है कि कश्मीर में जो विकास हो रहा है उस विकास में रोड़े अटकाने के लिए, उस विकास को कमजोर करने के लिए Pakistan लगातार शरारतें, हरकतें करता रहता है। उनमें से एक Indus Water Treaty का मसला है। तो आज एक बार के लिए समझ लेंगे कि Indus Water Treaty है क्या, काम कैसे करती है और वर्तमान में भारत और Pakistan के बीच इस इशू को लेकर के क्या विवाद चल रहा है। शुरू करते हैं अपने आर्टिकल को। इसे लिखा है नबीला सिद्दीकी ने, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर हैं Vinayak mission law school Chennai में। उसके अलावा अमित रंजन जी हैं, जो कि रिसर्च फेलो हैं Institute of South Asian Studies, National University of Singapore, जो कि सिंगापुर में स्थित है। तो इन दोनों व्यक्तियों ने हमें समझाया है कि इश्यूज क्या हैं और क्या रास्ता है, कैसे रास्ता निकल सकता है Indus Water Treaty, जिसमें ट्रस्ट डेफिसिट दोनों देशों के बीच में बढ़ रहा है लगातार। Pakistan की माली हालत अच्छी नहीं है, भारत कश्मीर में विकास कर रहा है, तो किसका स्टैंड ठीक है और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय इसमें क्या कर रहा है। बहुत सारे इश्यूज हैं, एक एक करके सबको देखते हैं। चलिए आर्टिकल की तरफ चलते हैं। तो इशू कहाँ से शुरू होता है? इशू शुरू होता है अपने आप में Indus Water Treaty से ही। भारत और Pakistan उन्नीस सौ सैंतालीस में दो देश बने, Pakistan भारत से अलग हुआ और अलग होने के साथ साथ जिस रीजन से Pakistan अलग हुआ था, यानी कि जो क्षेत्र था भारत और Pakistan के बीच में, उसमें वो पंजाब का एरिया था और पंजाब में आप जानते हैं कि पांच नदियों का संगम है, इसलिए इसको पंजाब कहा जाता है। तो जब पंजाब को बांटा गया तो जाहिर सी बात है कि नदियां भी बटेंगी। अब जब नदियां बटने की बारी आई तो चूंकि सबका उद्गम लगभग भारत से ही होता है अगर आप देखेंगे, तो ऐसे में Pakistan को अपने पानी की चिंता हुई और पानी की चिंता को उसका समाधान निकालने के लिए Pakistan ने Indus Water Treaty के लिए पहल की। तो World Bank ने इस पहल को हाथों हाथ लिया, World Bank ने इसमें अपनी मध्यस्थता दिखाई और भारत और Pakistan के बीच एक ऐसी सुलह करवाई प-, पानी को लेकर के जिसमें किसी देश को कोई नुकसान ना हो, दोनों देश अपना अगर विकास करना चाहें तो कर सके और किसी की पानी की आवश्यकताओं को नुकसान नहीं पहुंचे, इस प्रकार की ये ट्रीटी करवाई गई थी। तो जो तीन पूर्वी नदियां हैं, जो तीन पूर्वी नदियां हैं वो भारत को दे दी गई थी। अब ये जो तीन पूर्वी नदियां हैं ये है Ravi, Beas और Sutlej. ये तीन पूर्वी नदियां भारत को दी गई। इसके अलावा तीन पश्चिमी नदियां Pakistan को दी गई, जिसमें से सिंधु, Jhelum और Chenab.
तो दोनों देशों को इस प्रकार से पूर्वी और पश्चिमी नदियाँ मिल गई। भारत Pakistan जाने वाली नदियों के पानी के बहाव के रास्ते में किसी प्रकार का कोई रोड़ा नहीं अटकाएगा, उनको रोकने का प्रयास नहीं करेगा। फ्लड कंट्रोल के लिए प्रयास कर सकता है, लेकिन उसके अलावा पानी रोकने का कार्य नहीं कर सकता भारत। इस प्रकार से दोनों देशों को अपना पानी का हक मिला और जो लिमिटेड मात्रा तय की गई कि कितना पानी भारत स्टोर कर सकता है, वो है 3.60 मिलियन एकड़ फीट, जिसको MAF में नापा जाता है। तो भारत को 3.6 MAF का पानी मिला, जिसमें से 0.4 MAF भारत सिंधु का, 1.50 MAF Jhelum का और 1.70 MAF Chenab नदी का पानी भारत स्टोर कर सकता है। क्योंकि ये नदियाँ Pakistan जाती हैं तो जाहिर सी बात है कि भारत इसका पूरा पानी नहीं डाइवर्ट कर सकता, इसका पूरा पानी भारत में नहीं लेकर के आ सकता। कुछ अपनी जरूरतों के लिए भारत इसको स्टोर जरूर कर सकता है। और वो जरूरतें कौन सी कौन सी हैं? पहला तो हो गया कि कंजर्वेशन स्टोरेज हो सकता है, तो 2.85 का वो रहा। उसके बाद जनरल स्टोरेज है कि पीने की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए, इसके अलावा सिंचाई की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए, क्योंकि भारत का भी एरिया है जो नदियों से पानी प्राप्त करता है, तो भारत अपनी जो पेयजल आवश्यकताएँ हैं, जो सिंचाई आवश्यकताएँ हैं या इन जनरल जो स्टोरेज है, इसके अलावा अगर भारत विद्युत उन पर उत्पन्न करना चाहता है तो उसके लिए अलग-अलग कैटेगराइजेशन यहाँ पर कर लिया गया। और फ्लड स्टोरेज के लिए भी अतिरिक्त प्रावधान रखा गया कि भारत इतना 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 पानी अलग-अलग प्रकार से स्टोर कर सकता है। टोटल जो कैपेसिटी थी वो 3.60 MAF की थी। बाद में कैटेगराइजेशन हुआ, जैसे 1.7 MAF हो गया, Chenab का 2.85 हो गया, कंजर्वेशन स्टोरेज 1.25 हो गया, वो फ्लड कंट्रोल जनरल स्टोर, इस प्रकार से बांट दिया गया था उस पानी को। ठीक है, वो इन्फॉर्मेशन हमारे लिए आवश्यक नहीं है, लेकिन हाँ एक आंकड़ा आप याद रखिए, 3.60 MAF इतना पानी भारत को स्टोर करने की अनुमति दी गई थी। अब देखिए इशू क्या हुआ। इशू तब हुआ जब भारत ने हाइडल प्रोजेक्ट बनाने की बात शुरू की और जिसको हम कहते हैं कि कश्मीर को मुख्य धारा से जोड़ने और कश्मीर में डेवलपमेंट करने के लिए जब भारत ने प्रयास शुरू किए, तब Pakistan को समस्या होनी शुरू हुई। इससे दो चीजें हो सकती थी। पहला तो कश्मीर जो पाकिस्तानी कश्मीर है, जो Pakistan ने कब्जा किया हुआ है, वो उस कश्मीर के और भारत के कश्मीर में जब विकास के पैमानों पर उनको तोला जाएगा तो भारत के कश्मीर में ज्यादा विकास होगा। इससे लोगों में ये भावना आएगी कि हम भारत के साथ रहते तो अच्छा होता, तो Pakistan का एक नैरेटिव कमजोर होगा। दूसरी चीज ये हुई कि अगर भारत मुख्य धारा से कश्मीर को जोड़ना चाहता है तो सबसे पहले विकास वहाँ पर जरूरी है और विकास करना बहुत आवश्यक है, वरना कश्मीर जो भारत का हिस्सा है वो भारत के जो अन्य राज्य हैं उनसे बेहद पिछड़ जाएगा, ऐसा भारत नहीं चाहता था। तो वहां के रीजनल डेवलपमेंट के लिए और वहां की ऊर्जा आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए भारत ने दो प्रोजेक्ट किए, जिसमें से पहला था किशनगंगा, पहला प्रोजेक्ट किशनगंगा था और दूसरा राटले प्रोजेक्ट था। ये दोनों हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट थे जम्मू और कश्मीर में। इन प्रोजेक्ट के चलते Pakistan को यह महसूस हुआ कि कहीं ना कहीं अब भारत कश्मीर में ऊर्जा आवश्यकताओं को और वहां के जो क्षेत्रीय विकास है उसकी तरफ कदम बढ़ा रहा है, तो उनको रोकना बेहद आवश्यक है। तो उन्होंने एक अड़ंगा डाला, एक रोड़ा अटकाया और ये कहा कि एनेक्सचर डी जो कि Indus Water Treaty का है, Indus water treaty के जो एनेक्स डी है उसका उल्लंघन भारत कर रहा है और जो पोटेंशियल नेगेटिव पेनल्टीज हैं वो भारत पर लगाई जानी चाहिए और जो वाटर सप्लाई है उसको भारत बाधित कर रहा है और अपनी क्षमता से ज्यादा स्टोरेज भारत कर रहा है, ये उन्होंने आरोप लगाए। इसके अलावा Pakistan ने पहला जो कंसर्न उठाया वो 2006 में उठाया था किशनगंगा प्रोजेक्ट के ऊपर, और बाद में राटले प्रोजेक्ट पर 2012 में उन्होंने एक ऑब्जेक्शन डाला। इसे लेकर के कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में दोनों पार्टियां चली गई, भारत भी चला गया, Pakistan भी चला गया। और वहां जाने के बाद इन्होंने कहा कि जो आर्टिकल 3 है, आर्टिकल 4 सबसेक्शन 6 और जो पैराग्राफ 15 पार्ट 3 है annexure D Indus water treaty का, उनके अकॉर्डेंस में भारत कार्य नहीं कर रहा है और Pakistan की जो ऑब्जेक्शंस थे उनको मानना चाहिए World Bank ने भी और जो इसके कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है उसके द्वारा भी। तो उन्होंने कहा कि रन ऑफ रिवर डैम जो इन्होंने बनाया है तो पानी के बहाव को ये लोग बिगाड़ रहे हैं, कम कर रहे हैं, अपनी क्षमता से ज्यादा स्टोरेज कर रहे हैं और इसको लेकर के जो पानी डाइवर्जन हो रहा है किशन गंगा रिवर और नीलम पावर जनरेशन प्रोजेक्ट जो हमारा लगना था नीलम रिवर पर, उनसे Pakistan के हितों को नुकसान पहुंच रहा है। यह आरोप Pakistan ने भारत पर लगा दिया, मढ़ दिया कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में जाकर के। लेकिन फिर भारत का पक्ष आया, भारत ने उसमें पहल की और भारत ने बताया कि दरअसल समस्या क्या है। समस्या दरअसल कश्मीर का विकास है, डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट है, रीजनल डेवलपमेंट है। वो समस्याएं Pakistan को उनसे सामना करना पड़ रहा था और Pakistan इसके साथ बेहद सहज नहीं था। India ने कहा कि भाई एक मिनिमम फ्लो तो हम लोग मेंटेन कर ही रहे हैं, ठीक है, जो कि 9 क्यूसेक है। 9 क्यूसेक कितना होता है? Cubic metre water per second. 9 cusec एक मिनिमम फ्लो है। ये आप आंसर में अपने जरूर कोट कीजिएगा। इस प्रकार की जो स्पेसिफिक जानकारी होती है वो आपके आंसर को अच्छा बनाती है। तो ये कह रहे हैं कि भाई भारत ने, उन्होंने कहा कि हमें समस्या है, तो भारत ने कहा कि ठीक है समस्या आपकी होगी, लेकिन ये बात समझिए कि भाई हम तो 9 क्यूसेक का एक मिनिमम फ्लो मेंटेन कर रहे हैं दोनों नदियों पर, तो आपको इससे समस्या नहीं होनी चाहिए, आपके पास तो पानी पर्याप्त पहुंच रहा है, हम उस पर पीछे जो भी कर रहे हैं लेकिन फ्लो तो मेंटेन हो रहा है ना आपका, तो इस बात से समस्या क्यों, समस्या असली जो है वो बताइए फिर आप। तो उन्होंने कहा कि हमें बेसिकली 4 समस्याएं हैं और जो रेजोल्यूशन हुआ वो सिर्फ एक इशू का हुआ, बाकी 3 इशू जो थे वो अनरिजॉल्व रह गए कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में। और जो स्पिलवे कॉन्फ़िगरेशन है, पोंडाज है, या जो गाद आती है, या जो पानी के बहाव में कटौती आती है, बार बार पानी की मात्रा कम हो रही है, उसको लेकर के इनकी समस्याएं थी। भारत ने एक का निराकरण कर दिया कि भाई हम तो दे रहे हैं 9 क्यूसेक पानी, इतना ही मिनिमम फ्लो मेंटेन करने को कहा गया है, वो हम मेंटेन कर रहे हैं, अब कहाँ समस्या है। फिर इस्लामाबाद जो है, यानी कि Pakistan को इस्लामाबाद के नाम से जानते हैं, भारत को दिल्ली के नाम से जानते हैं, तो दिल्ली और इस्लामाबाद फिर आगे चल करके दोनों World Bank फिर से चले जाते हैं। 2016 में Pakistan World Bank से कहता है कि कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन बनाइए, दोबारा से एक ऐसी बैठक बनाइए, ऐसे लोगों को बैठाइए जो इस काम बात को सुलझा सकें। भारत ने इसमें अपना एक पक्ष रखा कि भाई ठीक है, आप जिस व्यक्ति को चाहते हैं बैठा दीजिए, लेकिन वो व्यक्ति न्यूट्रल होना चाहिए।
ऐसा ना हो कि किसी पाकिस्तानी व्यक्ति को वहाँ बैठा दें या किसी ऐसे व्यक्ति को बैठा दें जो Pakistan के साझेदार देश का हिस्सा हो, वहाँ का नागरिक हो, तो हमें समस्या हो जाएगी। आप किसी न्यूट्रल व्यक्ति को बैठाइए। तो उन्होंने कहा कि तब तक जब तक ये प्रोजेक्ट नहीं होते हैं तब तक आप कोई अल्टरनेट मेथड इसके लिए निकाल लीजिए, जब तक ये सीओए कोई ऐसे व्यक्तियों का पैनल नहीं बना देता है जो आपकी समस्या को सुलझाए, तो कोई अल्टरनेट मेथड आप सोचिए। और तब तक के लिए भारत को कहा गया कि आप जब तक ये मामला नहीं सुलझ जाता है तब तक वहाँ जो विकास कार्य हो रहे हैं उनको रोक दीजिए। भारत को ये समझ में नहीं आया कि जब हम अपने सारे इश्यूज को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, Pakistan के ऑब्जेक्शंस उनको लेकर के हम जो भी एपेलेट कोर्ट है वहाँ पर जा रहे हैं, एक मीटिंग कर रहे हैं, हेग में हमने मीटिंग कर ली, World Bank में आप चले जाइए, आप जहाँ चाहते हैं हमें ले जाइए, लेकिन हम जब गलत नहीं हैं तो हम अपने प्रोजेक्ट्स क्यों बंद करें? मान लीजिए कल को भारत सही साबित हो जाता है तो जो पाँच सात साल भारत के गुम हो जाएँगे इस दरमियान, कश्मीर डेवलपमेंट नहीं कर पाएगा, हाइडल प्रोजेक्ट नहीं लग पाएँगे, एनर्जी नहीं सप्लाई हो पाएगी, विकास नहीं हो पाएगा क्षेत्र का, सिंचाई नहीं हो पाएगी, उसका जिम्मेदार कौन होगा? तो भारत ने अपने विकास परियोजनाएँ नहीं रोकी, कोई भी डेवलपमेंटल वर्क जो यहाँ पर हो रहा था वो नहीं रोका गया। और 2018 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेशन कर दिया किशन गंगा प्रोजेक्ट का। आप जानते हैं, आपने पढ़ा होगा इसके बारे में। और किशन गंगा प्रोजेक्ट जैसे ही उद्घाटन हुआ, तुरंत Pakistan की तरफ से इसमें दोबारा से अड़ंगा डालने के लिए क्रॉस बॉर्डर फायरिंग होने लगी। इसमें करीब नौ, नौ लोगों की जान भी गई थी उस समय। आपस में खूब गोलीबारी हुई। गोलीबारी इसलिए होती है ताकि उसका ध्यान जाए देशों का आपस में एक दूसरे की तरफ के, बाहर के देश देखे कि अच्छा बॉर्डर पर ये हो गया, इतने लोग मर गए, क्यों मर गए, क्योंकि ये प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया, और फिर पूरा इतिहास जाकर के पढ़ेंगे। आप समझ रहे हैं? तो इसलिए Pakistan ने दोबारा World Bank को कंसर्न रेज की अक्टूबर 2022 में। और World Bank ने क्या किया कि मिशेल लीनो, ये एक व्यक्ति हैं, एक तो मिशेल लीनो है और दूसरे हैं सीन मर्फी, इन दो व्यक्तियों की अध्यक्षता में एक कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन बना दिया। इन दोनों से कहा गया कि आप इनके आर्गुमेंट सुनिए और बताइए कि क्या सही है, क्या गलत है, कौन देश की बात सही है, कौन देश की बात गलत है। तो इन्होंने भारत के जो ऑब्जेक्शंस थे उनको रिजेक्ट कर दिया और कंफर्म किया कि Pakistan के दावे सही हैं और जो Pakistan के द्वारा उठाया गया डिस्प्यूट है उसको माना जाना चाहिए। फिर भारत क्या करेगा? भारत को पता है भारत गलत नहीं है, और भारत ये भी जानता है कि पश्चिम जगत में लगातार भारत के जो विकास परियोजनाएँ होती हैं उनको रोकने के लिए प्रयास किए जाते हैं, और हो सकता है कि Pakistan को किसी ने इसीलिए छेड़ा हो भारत के विरुद्ध कि आप ये वाला मामला उठा दीजिए, हम इनको यहाँ रोक देंगे, आप विकास ये कर नहीं पाएँगे। बहुत सारी चीजें होती है दुनिया में, ये कॉन्स्पिरेसी थियरीज हैं, लेकिन बट स्टिल दुनिया में ऐसा होता है, है ना। तो जब इन दोनों ने रिजेक्ट कर दिया भारत के जो भी स्टेटमेंट्स थे उनको, तो फिर भारत ने कहा कि ठीक है, आप छोड़ दीजिए, हम आपकी मीटिंग्स में ही नहीं आएँगे, हमें ना कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन चाहिए, ना हम आपकी मीटिंग्स में आ रहे। Indus Water Treaty में ये रेजोल्यूशन का मैकेनिज्म नहीं है, और जो मैकेनिज्म है हम दोनों देश आपस में इसको बैठ के सुलझा लेंगे, या किसी थर्ड पार्टी को जिसको हम नियुक्त करेंगे उससे हम इस बात का फैसला करवाएँगे, ठीक है।
तो ये जो कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन था, इन्होंने कहा कि पैराग्राफ वन ऑफ एनेक्सचर डी और आर्टिकल नाइन जो है वो ये यही कहता है कि एक डिस्प्यूट मैकेनिज्म आप अलग से डेवलप कर लीजिए और जो भी डिस्प्यूट्स हैं उनको आर्बिट्रेशन के समक्ष रखिए और फिर उसको सुलझाने का प्रयास कीजिए। ये ठीक है, ये जनरल बातें हैं, सबको पता है, लेकिन फिर भी भारत का ये कहना था कि भारत को कंपेल नहीं किया जा सकता किसी भी पैरेलल लीगल मेथड में जाने के लिए। एक ऐसा मेथड जो इलीगल है, जो Indus Water Treaty में है ही नहीं, वैसे मेथड में भारत को जबरदस्ती नहीं खींचा जा सकता। भारत पैरेलल लीगल सिस्टम नहीं चलने देगा कि एक तरफ Indus Water Treaty का अलग मैकेनिज्म है, दूसरी तरफ आप World Bank में जाए, कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन बनाए और अपने लोगों को बैठा करके फैसले करवाएँ। ये भारत का पक्ष रहा वहाँ पर पे। तो भारत ने कहा कि ये किसी इलीगल और पैरेलल प्रोसीडिंग्स को नहीं चलने देगा जो कि ट्रीटी में है ही नहीं। जो ट्रीटी में बातें आपने लिखी हैं उस बात पर फैसला करिए, उस बात पर भारत रहेगा। फिर फरवरी सत्ताईस अट्ठाईस को हेग में मीटिंग होती है, लेकिन सबसे बड़ी समस्या फिर वही है कि क्या है, सबसे बड़ी समस्या है ट्रस्ट डेफिसिट की। भारत Pakistan पर भरोसा नहीं करता, Pakistan भारत पर भरोसा नहीं करता, दोनों एक दूसरे के शत्रु देश हैं, दोनों में आपस में राजनीतिक बहसबाजी इतनी है कि उनके बीच ट्रस्ट विकसित हो ही नहीं सकता। और ये आज से नहीं, ये बहुत पहले से है। तो एक आर्टिकल छपा था the Hindu में 20 जुलाई 2023 को, जिसका शीर्षक था more than courts action revisit the Indus water treaty. तो इस आर्टिकल में इसके समाधान बताए गए थे। अब हम चलते हैं उन समाधानों की तरफ जो भारत कर सकता है और Pakistan के साथ मिलकर कर सकता है। उसके तीन सुझाव इन्होंने दिए हैं कि अब जो फिलहाल समस्याएँ चल रही हैं, किशनगंगा प्रोजेक्ट, कश्मीर में जो इश्यूज हैं या भारत Pakistan के बीच जो ट्रस्ट डेफिसिट है, उसके लिए तीन सुझाव हम कर सकते हैं, उन पर कार्य कर सकते हैं। पहला तो है equitable एंड रीजनेबल यूटिलाइजेशन और no harm rule. No harm rule. देखिए, बंटवारा इस तरीके से हो कि किसी व्यक्ति का हक ना मारा जाए, ना भारत को नुकसान हो ना Pakistan को नुकसान हो। और Indus Water Treaty का जो कुल जमा जोड़ इतना ही था कि भाई भारत को भारत का पानी मिले, Pakistan को Pakistan का पानी मिले, क्योंकि नदियाँ जहाँ से जाती हैं, नदियाँ किसी की नहीं होती, नदियाँ सबकी होती हैं, तो सबको पानी मिले, हमें कोई इश्यू नहीं है, बराबर equitable वाटर सबको मिले और नो हार्म रूल हो कि किसी को नुकसान ना हो, सबको बराबर पानी मिले। तो पहला समाधान तो इसका ये हो सकता है। दूसरा, थोड़ा सा रिश्ते सुधारने की कोशिश करें, अपने टाई सुधारने की कोशिश करें और ट्रस्ट विकसित करने का प्रयास करें एक दूसरे के बीच में, तब हम पहले जो हमारा समाधान है उसको लागू कर पाएँगे। दूसरा, जो लोकल स्टेक होल्डर्स हैं उनको इस डायलॉग में इंडल्ज करने का प्रयास करें। ये व्यक्ति कौन है? ये व्यक्ति या तो एनवायरमेंटलिस्ट हो सकते हैं या दोनों देशों के बुद्धिजीवी हो सकते हैं, ऐसे लोग जो IWT के पूरे प्रकरण से परिचित हैं या कैसे इसका समाधान किया जा सकता है। तो एक ज्वाइंट ग्रुप बनाए, एक ऐसा ज्वाइंट ग्रुप बनाए जो Indus Water Treaty को रिविजिट कर सके और क्लाइमेट एक्सपर्ट उसमें हो, साइंटिस्ट्स हो, मैनेजमेंट प्रोफेशनल्स हो, प्रोफेसर्स हो, शिक्षाविद हो, इन लोगों को बैठा करके इसका एक समाधान निकलवाने का प्रयास किया जाए। तीसरा, हम क्या कर सकते हैं, जो कॉपरेशन एग्रीमेंट है article seven of Indus water treaty.
इसमें कहा गया है कि optimum development of Indus river system, यानी कि जितना ज्यादा विकास आप इस पे कर सकते हैं, जितने हाइडल प्रोजेक्ट लगा सकते हैं विदाउट किसी का हक मारे, जितना आप विकास कर सकते हैं उतना विकास करें। और ये तो लिखा हुआ है, तो अगर लिखा हुआ है तो जो कॉमन इंटरेस्ट है, कॉमन इंटरेस्ट को हार्म नहीं होना चाहिए। तो सबसे बड़ा समाधान, सबसे बड़ा फैसला यही हो सकता है कि हम Indus Water Treaty को ही रिविजिट करें, क्योंकि 60 साल हो गए हैं, 60 साल में पावर डायनामिक्स बदल गए हैं, भारत कहां से कहां पहुंच गया, Pakistan कहां से कहां पहुंच गया है। दोनों देशों के बीच कोई मुकाबला नहीं है। अगर मुकाबला नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं कि भारत Pakistan का हक मारेगा, बिल्कुल नहीं मारेगा, ऐसा नहीं कह रहे। लेकिन भारत जब विकास करना चाह रहा है, Pakistan विकास नहीं करना चाह रहा, that's none of our concern, आप मत करिए विकास। लेकिन भारत जब अपने पानी पर, जो कि 3.60 MAF तो उसकी कैपेसिटी स्टोरेज है ही, तो इतना अगर भारत पानी स्टोर कर सकता है तो उसको स्टोर करने दिया जाए, उसमें क्यों कोई अड़ंगा लगाए, क्यों कोई पश्चिमी देश Pakistan के साथ मिलकर भारत के खिलाफ इस प्रकार के कुकृत्य करे कि भारत को उसका पानी ना मिले, भारत को उसका हक ना मिले, और Indus Water Treaty के नाम पर भारत को आर्बिट्रेशन कोर्ट में लगातार लटकाए रखे और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट यहाँ हो ना पाए। तो कहने का मतलब यह है कि Indus Water Treaty को दोबारा रिविजिट किया जाए। अगर कोई समस्या है पानी के बंटवारे को लेकर के, या कोई भी दोनों देशों में आपसी अगर पॉलिटिकल बहस के कारण अगर लोगों का जीवन प्रभावित हो रहा है, तो उसको निश्चित तौर पर उस पर बात करनी चाहिए। पानी पर सबका हक है, विकास पर सबका हक है, और जो भी एनर्जी है, ग्रीन एनर्जी है, उस पर सबका हक है। कश्मीर के लोग क्यों भी किसी प्रकार से विकास से महदूद रहें। तो ये तीसरा समाधान है कि रिविजिट Indus Water Treaty. ठीक है, ये हमने देखा आज का हमारा एडिटोरियल। इसमें हमने समझा कि Indus Water Treaty क्या है, Pakistan को क्या समस्याएं हैं, इसमें किसका हाथ है, इसके क्या समाधान हो सकते हैं और भारत का स्टैंड क्या सही है या Pakistan का स्टैंड सही है। आपको पूरी पिक्चर शायद क्लियर हो गई होगी इस बात से। अब आज का सवाल देख लेते हैं। सिंधु जल संधि पर भारत और Pakistan के बीच प्रमुख विवाद क्या है? Pakistan के साथ सिंधु जल संधि पर दोबारा बातचीत की जरूरत क्यों है? तो इसको आप लिख करके देखेंगे कि क्यों भारत को और Pakistan को जरूरत है। उसके अलावा एक एमसीक्यू भी आप इस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। सिंधु जल संधि IWT के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला है, IWT भारत, तिब्बत और Pakistan के बीच 1960 में हस्ताक्षरित एक त्रिपक्षीय जल संधि है। क्या त्रिपक्षीय है भी? तो आप समझेंगे क्योंकि हमने जो कहा है सिर्फ वही है। यह भारत को तीन पश्चिमी नदियों सिंधु, Jhelum और Chenab पर नियंत्रण देता है। क्या यह सही है? और अंतिम, Chenab सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। आपको बताना है पहला सही है, केवल तीसरा है, तीनों सही है या तीनों में से कोई भी सही नहीं है। आपको ये संपादकीय समीक्षा का अंक कैसा लगा? आप अपनी राय, सुझाव, प्रतिक्रिया, विचार कमेंट बॉक्स में लिख करके हमें बता सकते हैं। इस प्रश्न का उत्तर भी आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो हमें बेहद अच्छा लगेगा। वीडियो अगर आप अभी तक देख रहे हैं तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ साझा करें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कल आपसे फिर मिलेंगे संपादकीय समीक्षा के एक नए अंक में एक नए एडिटोरियल के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।